हेलो दोस्तो मैं आपको इस वीडियो में Facebook एकाउंट को हमीशा के लिए डिलीट करने के बारे में आपको बताने वाला हूं तो दोस्तो इस वीडियो को लाज तर्व चरूर देखें दोस्तो सबसे पहले आपको अपना Facebook आपन कर लेना होता है और इसके बद दोस्तो आपको यहां पर कोर्णर में थ्री डॉट लाइन दिखेंगा तो इस पहले आपको क्लिक कर देना है इसके बद दोस्तो आपको नीचे की तरफ आना है नीचे की तरफ आने के बाद आपको यहां पर Settings & Privacy का आपको आप्सन मिलेगा तो आपको इस पर टैप कर देना है इसके बद दोस्तों आपको नीचे के तरब देखेंगे कि फिर से यहां पर आपको सेटिंग्स ओपन हो जाएगा तो आपको इस पर टैप कर देना है और इसके बद दोस्तों आपको यहां पर पहले नंबर पे ही प्रस्ट क्ट्रोल का option मिलेगा तो आपको इसमें आ जाना है और इसके बद दोस्तों आपको यहां पर activation and delegation का आपको option मिलेगा तो इसमें आपको क्लिक कर देना है इसके बद दोस्तों आप यहां से चाहें तो आप इसे activate भी सकते हैं कुछ समय के लिए और आप हमसा के लिए इंचर मिलेगा चाहते हैं तो आप यहां पर डिलीट क्लिक कर देना होता है इसके बद दोस्तों आपको continue and account डिलेशन पे क्लिक कर देना होता है इसके बद दोस्तु आपको यहां पर रीजन मांगा जाता है अब क्यों अपना एकउंटडिलीट करना चाहते हैं तो आप कोई भी यहां से region चूज कर लेंगे तो जैसे कि हम यहां पर my account वाच है के हम यहां पर क्लिक कर देते हैं और इसके बदोस्तों हम यहां पर continue to account election पर क्लिक कर देते हैं इसके बद दोस्तों तो आपको नीचे के तरफ आना होता है और यहां पर आपको डिलीट एकाउंट का अपसन फिर से मिल जाता है तो आपको यहां पर फाइनली क्लिक कर देना होता है इसके बाद दोस्तों आपको यहां पर पासवर्ड मांगा जाता है तो आपको यहां पर पासवर्ड अपना डा दल देना होता है जैसे कि हम अपना password जो बनाए है और इसके बाद दोस्तों हम continue कर देते हैं इसके बद दोस्तों फिर से आपको यहां पे डिलीट अकाउंट का अपसंद मिल जाएगा तो फिर से क्लिक कर देना है दोस्तों यह फाइनली आपका एकाउंट डिलीट हो जाता है तो दोस्तों आई होब कि यह वीडियो आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा तो एसे ही और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकून को दबाए थांक्स फर वाचिं इस वीडियो